हेलो स्टुडेंट मेरा नाम है प्रशान्त रगवंची और आज हम लोग जीपएड स्पेशल क्लास में जो टॉपिक डिसकस करने वाले हैं यह बी फॉर्म थर्ड यर के स्लिबस में है फार्माकोलजी में तैट इस मिन्रेलो कॉर्टिकोड्स काफी स्मॉल टॉपिक है मैं पह करते हैं स्टार्टिंग में बता दो अगर आपको यह लेक्चर अच्छा लगता है और आपको लगता है कि कमटेटी एक्जाम में और आपके समेस्टर में यह आपको हेल्प करेगा तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा और शेर करिएगा मुझे सब्सक्राइबर हैंस करने ह और कमेंट सेग्मेंट में बताईएगा कि और बहतर मैं आपको कैसे ट्रीट करूं कैसे आपको अच्छे टीचिंग फैसलिटी प्रोवाइट करूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं मिनरेलो कॉर्टिकोईट्स आपको इसके बारे में अब तक कुछ नहीं पता है कोई बात न और इसको हम कह सकते हैं यह एक हार्मोन है ठीक है अब यह हार्मोन करता क्या है कहां से बनता यही सब हम समझने वाले हैं फार्मकोलजी के कॉंटेक्स्ट में और जीपैट पॉइंट आफ इसे भी हम क्वेस्चन देखेंगे क्या क्या इससे पूछा गया तो जो हमारा किड्नी किड्नी का जो स्ट्रक्चर मैंने बनाया है इसके ऊपर एक कैप लाइक स्ट्रक्चर है जिसको एड्रीनल ग्लैंड कहते हैं हमारी दोनों किड्नी के ऊपर कैप लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको एड्रीनल ग्लैंड कहते हैं अब यह जो एड्रीनल ग्लैंड है य इसको histologically हम इसका dissection करके इसके tissue को study करें तो कोई भी organ या कोई भी tissue के outermost part को cortex और inner part को medulla कहते हैं hopefully आपको यह पता होगा नहीं पता है तो इसको याद रखिए histologically किसी भी organ के outermost part को cortex और inner part को medulla कहते हैं तो adrenal gland का जो cap like structure है दोनों kidney के उपर होता है इसके cortex reason से corticosteroid नाम के hormones बनते हैं जिनके बारे में हम अभी discuss करने वाले हैं और जो beach का medullary part है medulla वाला part है इससे adrenal medulla से adrenaline और nor adrenaline नाम के दो neurotransmitter बनते हैं जो की हमारी body को sympathetic nervous system जिसमें की fight and flight mode के लिए बना है अब ये क्या होता है आप समझें जब एक एक हमारी body को या तो बहुत excited करना होता है या फिर बहुत ज़्यादा fear की condition डबलब होती है इन दोनों condition में हमारी heart beat बढ़ जाती है हमारी सांसे तेज हो जाती है और इसके अलावा पसीने निकलने लगते हैं इस तरह के जितने भी physiological events होते है इनको control करता है beach के medullary portion से बनने वाला adrenaline और noradrenaline उनके बारे में हम other lecture में discuss करेंगे और उस पर मेरे कुछ lecture से आप search करके देख सकते हैं जो cortex वाला reason है इससे क्या बनता है कैसे बनता है इसको हम यहां discuss करने वाले हैं तो जो cortex वाला reason है adrenal cortex ठीक है इसके भी तीन layer है बगल में मैंने बनाया हुआ है आपको दिख रहा होगा ठीक है adrenal cortex के तीन layer को कैसे याद रखा जा सकता है GFR GFR आपको याद होगा GFR से आपको glomerular filtration rate आप पढ़े होंगे या शायद ना पढ़े हों बट यहां पे GFR का वो मतलब नहीं है GFR आपको याद रहेगा तो तीनों layer के नाम याद रहेंगे याद रखिए cortex के outer most layer को zona glomerulosa कहते है G4 glomerulosa उसके अंदर की जो layer है उसको zona fasciculata कहते है और सबसे अंदर की जो layer है adrenal cortex की उसको zona reticularis कहते है तो क्यों मैं यह आपको बता रहा हूँ question क्या पूछा है GPAT में या pharmacist DI के exam में क्या question पूछता है कि mineralocorticoids या glucocorticoids या sex steroid कहां से secret होंगे ये तीनों हार्मोन है जिसमें से mineralocorticoids और glucocorticoids को corticosteroids में रखा जाता है और sex steroid जो है उनका function अलग है उनके बारे में हम बाद में further discuss करेंगे तो सवाल ये आता है कि cortex के किन पार्ट से किस layer से क्या secret होता है तो याद रखिए GFR में G से यानि glomerulosa से mineralocorticoids secret होता है जो आज हम discuss करने वाले है F और Jona fasciculata उससे glucocorticoid secret होता है और Jona reticularis जो adrenal cortex का सबसे अंदर का reason है उससे sex steroid secret होता है hopefully आपको समझ आ गया होगा फिर से मैं recall कर दूँ हम पढ़ रहे हैं corticosteroid corticosteroid हमारे kidney के उपर cap like structure है जिसको हम लोग adrenal gland कहते हैं उसके cortex यानि उसके outermost layer से बनने वाले endogenous hormones हैं जो हमारी body में various function को control करते हैं ठीक है ये दो होते हैं mineralocorticoids और glucocorticoids तो adrenal cortex की तीन layer Jona, glomerulosa, fasciculata और reticularis से क्रमश, mineralocorticoids यानि glomerulosa से mineralocorticoids fasciculata से glucocorticoids और reticularis से sex steroid stimulate या secret होते हैं stimulate नहीं secret होते हैं ठीक है? hopefully इतना आपको clear हो गया होगा चलिए तो corticosteroid का synthesis किस से होता है? ये बहुत famous question है corticosteroid को बनाने के लिए raw material भाई, secret होते हैं पता चलिए कि इस area से secret होते हैं बट किस से बने होते हैं corticosteroid? चाहे वो glucocorticoid हो चाहे mineralocorticoids हो उनको बनाने के लिए raw material क्या होता? इविन sex steroid भी तीनों को बनाने के लिए जो raw material यूज होता है that is cholesterol cholesterol के बारे में आपको पता होगा fatty acid के lecture में आप जाके देखेंगे मेरा fatty acid का जो lecture है उसमें cholesterol के बारे में मैंने बताया है आगे भी कई lectures में हम लग cholesterol का biosynthesis discuss करेंगे तो cholesterol ही इन तीनों को बनाता है ठीक है अच्छा उसके बाद glucocorticoids का secretion है वो early morning में ज़्यादा अच्छा होता है ठीक है early morning में अच्छा यहाँ पर एक चीज में बता दूँ हमारे शरीर में हमारे brain में हमारी body में एक biological clock है अब यह कोई वह वाली घड़ी नहीं जो tik-tok करती है यह हमारे शरीर के अंदर एक system है जो दिन और रात के ओ maintain करता है कुछ activity दिन में अच्छी होती है कुछ activity रात में अच्छी होती है तो इस biological clock के according हमारे शरीर के event decide होते हैं ठीक है तो morning में, early morning में हमारे body में glucocorticoids ज्यादा अच्छे से बनते हैं हलाकि हमारा topic है mineralocorticoids बट जो important point है उनको मैं यहां discuss कर रहा हूँ तो glucocorticoids के बारे में याद रखेगा early morning में उनका formation ज्यादा अच्छे से होता है अब सवाल यह आता है कि कौन control करता है corticoosteroid कितना बनेगा कैसे बनेगा बनता कहां से आपको clear हो गया उसको बनाने के लिए raw material क्या है वो भी आपको clear हो गया लेकिन कौन control करेगा तो कौन control करता होगा obvious सिवात है master gland हमारे brain की जो pituitry gland है वो इसको control करती है अब pituitry gland में कौन control करता है pituitry gland से release होने वाला anterior pituitry से pituitry gland के anterior part से release होने वाला एक दूसरा हार्मोन जिसका नाम ACTH है adrenocorticotropic hormone यह जो है cortex adrenal cortex से adrenal cortex से release होने वाले glucocorticoids और mineralocorticoids के secretion को control करता है ACTH adrenocorticotropic hormone जो की anterior pituitry से secret होता है ठीक है तो इस screenshot आप चाहे तो screenshot ले सकते हैं इस page में जितने चीजे थी मैंने आपको बता दी अगर आपको अब तक का lecture नहीं समझ में आया तो प्लीज बैक जाके एक बार और देख लीजिए अब हम लोग mineralocorticoids के बारे में specific point discuss करने वाले हैं जो हमारा main topic है जितने भी point में बता रहा हूं सब GPAD के और examination के point of view से important है तो चलिए आगे चलते हैं तो हमारा जो mineralocorticoids है उसकी बात हम करने वाले हैं यहाँ पर रूको काटिकोईट की बात हम लोग next lecture में करेंगे मिनरेलो-korticoids में हमारे body में मिनरेलो-korticoids के रूक में सबसे main सबसे major amount में बनने वाला mineralocorticoids है उसका नाम है aldosterone hopefully आपने इसका नाम सुना होगा कहां सुना होगा आपने hypertension पढ़ा होगा तो इसका नाम सुना होगा आपने congestive Heart failure पढ़ा होगा तो इसका नाम सुना होगा आपने डायुरेटिक पढ़ा होगा तो इसका नाम सुना होगा अगर आपने इसका नाम नहीं सुना है तो भी बहुत simple way में समझ लिजिए एक system होता है हमारी body में जिसको कहा जाता है RAS R-A-A-S Raining Angiotensin 1 Angiotensin 2 Eldosterone System ठेक है जो हमारे body में RAS system है इसके बारे में मैं lecture बनाऊंगा फिलहाल में इतना समझ यह system क्या करता है जब हमारे body में BP कम होता है हमारा blood pressure कम होता है तो उसको बढ़ाने के लिए यह system activate होता है और sodium और water का retention करके हमारी body में blood के pressure को बढ़ा देता है ठीक है यहाँ पर मैं एक simple सी चीज़ बता दूँ water sodium को follow करता है अगर sodium ज़्यादा amount में हमारे urine से निकलेगा बहुत अच्छे से समझीएगा मेरी बात को चाहे तो आप इसको voice में record करके या फिर इस तरह से इसको download करके आप इसको सुनेंगे तो और better होगा बट आप अच्छे से समझीएगा मैं क्या बताना चाहरा हूँ osmotic pressure body का जो होता है वो इस तरह से design है इतने scientifically और अच्छे से design है कि sodium जो की एक important cation हमारी body का वो जिधर जाता है water उसको follow करता है due to osmotic pressure तो अगर urine में sodium निकलेगा na plus ज़ादा निकलेगा urine में तो water धी ज़ादा निकलेगा body से अगर sodium retain करेगा तो water भी body में retain करेगा तो जब हमारा BP कम हो जाता है तो यह system activate हो करके sodium को रोकता है body में जिससे water भी रुकता है हमारी body में और हमारा BP normal हो जाता है because वो जो water और sodium रुकते हैं यह हमारे blood में रुकते हैं और overall हमारे blood के pressure को यानि की volume को फिर pressure को बढ़ा देते हैं blood का volume बढ़ेगा तो pressure अपने आप बढ़ जाएगा और हमारा BP control या normal range में आ जाएगा जब हमारा BP कम होता है तो रास system activate होता है जब वो system activate होता है तो eldostron यानि mineralocorticoids बनता है तो रास system की हम यहाँ बात नहीं करने वाले हम सिर्व बात करने वाले हैं किसकी eldostron की जो basic information आपको चाहिए था कि eldostron का secretion किस pathway के थू होता है वो मैंने आपको पता दिया ठीक है अब eldostron जो है यह क्या करता है यह as a mineralocorticoid जब secret होगा तो यह जा करके DCT पे DCT क्या है distal convolated tubule अब यह जिसको नहीं पता है तो simple समझ लीजिए हमारी जो kidney है इसके छोटे छोटे cells जो है kidney की जो unit cells है जिनके बहुत सारे cells से मिल करके overall kidney का internal structure बनाए है उनको हम nephron कहते हैं इनी nephron में blood का filtration होता है और urine का formation होता है यह आपके सामने एक nephron का structure है इसमें जो last part है जो उसको DCT कहा जाता है distal convolated tubule बीच में जो motor वाला portion है उसको loop of hin ले कहते हैं अब इनके बारे में हम diuretics में discuss करेंगे यह सिर्फ उनके लिए था जिनको DCT एकदम नहीं पता तो DCT जो है aldosteron work करता है और क्या work करता है कुछ ions का reabsorption करता है यानि यह ions जो urine में वापस निकल करके जा रहे थे उनको वापस blood में ले लिया जाता है दूसरा कुछ ions का excretion करता है यानि जो blood में blood में से नहीं निकल रहे थे या कम निकल रहे थे कुछ ions उनको ज़्यादा amount में urine में निकालके बाहर फेका जाता है शरीर से, समझिएगा बात को Reabsorption करेगा तो उस चीज को वापस शरीर मिलेगा, blood मिलेगा और उनका amount blood में बढ़ाएगा Excretion करेगा जिन ions का उनको शरीर से निकालेगा, ठीक है किसको लेगा, किसको निकालेगा, reabsorption करता है sodium ion का, ठीक है Na plus का, और excretion करता है potassium ion का और proton H plus का, ठीक है तो क्या होगा अगर mineralocorticoids ज़्यादा amount में बनने लगे यहाँ से हम लोग real pharmacology discuss कर रहे हैं, समझिएगा सारे लोगा अगर excess amount में mineralocorticoids बने तो क्या होगा अब यह सी बात है sodium का reabsorption ज़्यादा होगा ज़्यादा sodium जब शरीर में वापस आएगा जो urine में निकल रहा था तो ज़्यादा water भी वापस आएगा उसको follow करते हुए due to asmotic pressure और overall शरीर में sodium और water दोनों ज़्यादा amount में हो जाएगे जिससे BP बढ़ जाएगा यानि hypertension हो जाएगा साथ में edema हो जाएगा जब यह water हमारे tissue के fluid में जाके इकठा होगा तो हमारी body में edema, mixo edema इस तरह के problem create होने लगेगी simple condition में इसको edema कहेंगे जब यह thyroid से associate हो जाएगा thyroid का level कम होने के वज़ा से जो edema होगा उसको mixo edema कहेंगे अब देखिए mismatch मत करिएगा एकदम crystal clear समझेगा जब mineralocorticoids की हम बात कर रहे हैं तो आप simple याद रखिए that will cause edema and hypertension ठीक है इसके अलावा यह तो हो गई sodium की बात अब चुकी potassium और H plus का excretion इसने बढ़ा दिया है मतलब हमारी body में जो normal amount है potassium का और H plus यानी की proton का जो की acid है H plus क्या है acid है तो हमारी body से हमारी blood से acid निकल जाएगा ठीक है अब यहाँ कई बच्चे सोच रहे होंगे sir blood का pH तो basic होता है बटा यहाँ पे एक चीज़ समझिए blood का pH basic होता है बट इसका मतलब उसमें acid एकदम नहीं है ऐसा नहीं है blood का pH अगर 7.2 है तो वहाँ पे H plus कम है और base OH minus जादा है बट ऐसा नहीं कि एकदम acid नहीं है तो जो H plus है blood में normal condition में जब 7.2 pH एक healthy blood एक healthy person का तो उसके जो H plus है वो urine में निकलने लगेंगे और K plus भी ठीक है potassium iron भी निकलने लगेंगे तो जब potassium iron निकलेंगे तो इस condition को कहा जाएगा hypokalemia और जब H plus निकलने लगेगा और urine में base का amount बढ़ जाएगा क्योंकि H plus निकल जाएगा तो urine का pH बहुत जादा 7.2 से भी जादा हो जाएगा तो basicity blood की बढ़ जाएगी यूरीन में H plus निकल रहा है तो blood से ही जाके urine में filter होके निकल रहा है तो हमारे blood में basicity बढ़ जाएगी इसको alkalosis कहेंगे तो याद रखिए बहुत simple way में यह बच्चे रटते हैं मैं चाता हूँ आप समझो इसको क्योंगी GPAT या कोई competitive exam आपको निकालना है तो यह आपको समझना हुआ आप बस इतना याद रखिए कि mineralocorticoid ज़्यादा secret होगा तो sodium का reabsorption करता है और K plus और H plus को excretion करता है बस इत conditions disease में क्या होता है adrenal gland सही से काम नहीं करता है तो deficiency हो जाती है adrenal corticoids की ठीक है तो जब यह condition आएगी तो mineralocorticoid भी बनना कम हो जाएगा Addison's disease में तब क्या होगा तब इसका उल्टा होगा हाइपो कैलीमिया हो रहा था जब mineralocorticoid ज्यादा बन रहे था अब यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर उल्टा हाइपर कैलीमिया हो जाएगा ठीक है क्यों बहुत सिंपल वे में समझिए Addison's disease एक बिमारी है जिसमें adrenal gland सही से काम नहीं करती जब adrenal gland सही से काम नहीं करेगी तो क्या होगा adrenal cortex भी सही से हार्मोन का synthesis नहीं करेगा और mineralocorticoids कम बनेंगे ग्लूगocorticoids भी डिस्टर्ब होंगे उनके बारे में हम उसके lecture में डिस्कस करेंगे जब mineralocorticoids बनना कम हो जाएगा तो क्या होगा जो potassium excrete हो रहा था body से normally ज़्यादा potassium जो हमारी body में आ रहा था खाने से या किसी भी तरह से वो excrete हो जा रहा था due to presence of mineralocorticoids अब वो नहीं निकलेगा वो हमारी body में store हो जाएगा potassium का ज़्यादा होना बहुत ही dangerous होता है और इस condition को hyperkalemia कहते हैं इस वग doctor patient को उन food को न खाने को कहेगा जिनमें potassium होता है बट इससे काम नहीं चलेगा potassium का ज़्यादा हो जाना जो है इसको हमको तुरंत control करना होगा और उसका treatment कैसे करेंगे insulin के साथ normal saline देते हैं देखिए interesting बात है that is therapeutics आप सुनेंगे insulin का use कहा होता है insulin का use diabetes में होता है ठीक है वहाँ पे होता है लेकिन यहाँ पे भी होता है याद रखिए hyperkalemia यानी potassium ज़्या तो यह भी GPAT point of you से काफी important है इसके अलावा acidosis हो जाएगा क्यों क्योंकि H plus का जो excretion हो रहा था जब mineralocorticoid normal amount में बन रहा था अब वो नहीं बन रहा है कम बन रहा है तो जो H plus body से निकल रहे थे extra H plus वो अब नहीं निकलेंगे जब नहीं निकलेंगे तो कहां रहेंगे blood मे में रहेंगे तो क्या होगा यह blood को acidic कर देंगे blood का PS 7.2 से कम होने लगेगा और यह हो जाएगा 6.9 6.8 यह अच्छी condition नहीं है यह harmful condition है इस condition को metabolic acidosis कहेंगे जैसे कि क्या गया जता है जब H plus कम हो गया था उस condition को metabolic alkalosis कहते थे उसी तरह इस condition को metabolic acidosis कहेंगे तो metabolic acidosis में क्या करेंगे sodium bicarbonate sodium bicarbonate as a medicine दिया जाएंगे आपको पता है क्योंकि sodium bicarbonate क्या है बेस है तो बेस देंगे तो acid को neutralize करेगा उसी तरह जैसे वहाँ पे मैंने बताया नहीं obvious सी बात है वहाँ में acid दे होंगे dilute acid HCL देते होंगे dilute amount में चलिए यह तो बहुत simple बात थी ठीक है इसके अलावा क्य होगा hypotension भी cause करेगा ठीक है यह सब कब होगा जब mineralocorticoid कम बनेगा चाहे अपने से कम बने किसी गरबड़ी के वज़ए से किसी दवा के वज़ए से या फिर adicence disease हो जाए जिसके वज़ए से कम बने अब चलिए बात करते हैं aldosterone heart पे क्या करेगा heart पे यह myocardial remodeling hopefully आपको जब aldosterone ज़्यादा बनता है कब ज़्यादा बनता है जब किसी का रास सिस्टम रेनीन एंजियो टेंसिन aldosterone system गरबड़ हो जाए या फिर किसी भी वज़ए से aldosterone का secretion ज़्यादा होने लगे adrenal gland में cancer हो जाए तो क्या होगा यह ज़्यादा amount में बनने वाला mineralocorticoids aldosterone heart पे जब काम करेगा तो heart के structure और size को थोड़ा सा disturb कर देता है बड़ा कर देता है ताकि heart ज़्यादा blood flow कर सके पूरे body में क्यों करता है समझ यह जब बहुत लंबे समय तक BP लो रहता है तो उस वक्त क्या होता है aldosterone system activate होता है वही तो हमारे BP को normal करता है जब भी हमारा BP low होगा तो रास system activate होके उसको normal करेगा तो रास system को यह body को लगता है यह बार-बार BP low हो रहा है अगर heart अपना blood ज़्यादा फेक हर beat में heart अगर ज़्यादा blood फेक है तो अपने BP normal हो जाएगा तो aldosterone क्या करता है heart के size क इसको बढ़ा कर देता है जिसको कहा जाता है cardiac remodeling यह condition काफी worst condition होती है because इसके वज़ा से heart fail कर जाता है heart fail कर सकता है future में जा करके ठीक है cardiac remodeling एक mortality वाली condition है इससे मृत्ति उदर बढ़ती है heart के fail करने के chances बढ़ते हैं ठीक है तो cardiac remodeling कौन कर रहा है eldosterone कर रहा है ठीक है तो यह associated congestive heart failure और increase करता है mortality को hopefully आपको increase और mortality दिख रहे होंगे sorry अगर यहाँ पर नहीं clear है मैं next lecture मैं कोशिश करूँगा red marker या highlighter ना use करूँ चलिए तो मैंने यहाँ पर आपको explain कर दिया ठीक है अब जो drugs इसको रोकेंगी ठीक है यहाँ पर फार्माकोलजी चल रहा है तो यह drugs के बारे में discuss करना भी जरूरी है जो drug इसको रोकेंगी यानि myocardial remodeling को रोकेंगी वो drugs mortality को कम करेंगी यानि congestive heart failure में वो दवाएं कौन सी है जो cardiac remodeling को कम करती है और mortality को control करती है यानि सिर्फ congestive heart failure के symptoms को नहीं सही करती mortality यानि heart के size को normal करके मृत्य उदर को भी कम करती है वो दवाएं कौन-कौन सी है पहला spironolacton है जो की एक diuretics है ठीक है दूसरा AC inhibitors angiotensin converting enzyme inhibitors है तीसरा angiotensin receptor antagonist है नाम से ही clear है यह सब angiotensin पर काम कर रहे हैं तो aldosteron को भी रोकेंगे अगर angiotensin AC inhibitor दे करके angiotensin receptor antagonist दे करके हमने angiotensin को रोक दिया तो aldosteron अपने आप रोक जाएगा और beta blocker भी है तो यह चारो category की drug क्या करती है heart के mortality को कम करती है जब heart में mortality बढ़ जाती है ingestive heart failure के chances बढ़ जाते हैं क्योंकि aldosteron heart की remodeling कर रहा है तो heart की remodeling नहीं होगी अगर aldosteron को रोका जाएगा excess में बनने वाले aldosteron को इन चार category की drugs के तो देखिए फार्माकोलजी में कितना छोटा और कितना specific lecture हम लोग डिसकर्स किये hopefully आपको अच्छा लगा होगा कोई question हो तो please comment segment में पूछिए और please को share करिए like करिए subscribe करिए अपने facebook पे अपने status पे इसको share करिए और like ज़रूर करिए तक ही subscribe बढ़े मुझे motivation मिलेगा मैं और अच्छे अच्छे वीडियो बनाई हूँ तो चलिए within one two days जल्दी एक और lecture आने वाला है काफी अच्छा ठीक है जी पैट के point of view से all the best thanks for watching